हम मैटर के वेव मेचर पर चर्चा करते रही हैं और जो मैंने पिछले कुछ लेक्चर्स को प्रस्तुत किया है वह यह है कि मॉमेंटम पी वाले एक पार्टिकल में वेवलेंथ लेंबडा होता है जो इसके साथ ट्रेवल करने वाली से संबंधित है इसका मतलब है कि लेंबडा वेव जैसा कि एल्चोवर पी है हमने यह नहीं बताया कि यह किस प्रकार की वेव्स हैं केवल एक चीज जो हम जानते हैं वह यहा है कि जब पार्टिकल गती करता है तो उसके साथ कुछ वेव ट्रेवल करती है और इसकी वेवलिंथ एचोवर पी है और हमने यह भी चर्चा की है कि इन वेवस के अस्तित्व की जांच या टेस्ट कैसे किया जाता है और जिन तीन एक्सपेरिमेंट की मैंने चर्चा की वे थी क्रिस्टल से पार्टिकल्स का डिफ्रेक्शन ग्यूब क्रिस्टल से एक स्रीज के डिफ्रेक्शन की समान है दोनों ब्रैग रिलेशन्शिप को संतुष्ट करते हैं वह कहता है कि दो डी साइन थीटा एन लेंब्डा के इक्वल है जहां एक्स किरणों के लिए यहाँ एक्स किरणों की बेवलेंध होगी और इलेक्ट्रोनों या क्रिस्टल से डिफ्रेक्टिब पार्टिकल्स के लिए यहाँ उन पार्टिकल्स का लेंब्डा होगा जो पार्टिकल्स के एच ओवर्पी है मैंने आपके सामने इलेक्ट्रोनों के इंटर्फेरंस करने की संभावना और एक डबल स्लिट एक सपेरिमेंट भी प्रस्तुत किया और एक और बात जिस पर मैंने चर्चा की बह खी कपिद्जा डाइरेक्ट स्कैटरिंग जो प्रकाश की स्टेंडिंग वेवस से पार्टिकल्स की स्कैटरिंग या ब्रेक्ट डिफ्रेक्शन है बसे सवधारना पर थोड़ा और ध्यान देते हुए मैं इस बात पर जोड़ देना चाहता हूं की उनकी कुछ गलत धारनाएं हैं जिन्हें तुरंत दूर किया जाना चाहिए एक गलत धारना और बहा यहा है की जूंकि पार्टिकल्स के मोशन से संबंधित वेव्स होती है पार्टिकल्स गतिमान होना चाहिए जैसे की एक वेव है इसका मतलब है की कभी-कभी यहा गलत धारना होती है की एक पार्टिकल्स स्वयम मोशन कर रहा है जो वेव लाइट है एक वेवलेंध के साथ जिसे लेंब्डा एच बटा पी द्वारा दिया गया है यहा गलत योजना बनाई गई है पार्टिकल्स से संबंधित यहाँ वेव बिजनेस क्या कहता है की यहीँ कोई पार्टिकल है जो मोमेंटम पी के साथ कति कर रहा है पार्टिकल्स के साथ एक वेव संबंधित होती है और हम अभी तक नहीं जानते हैं कि यह वेव क्या है जब तक हम interpret शुरू करने में equation नहीं लिखते हैं लेकिन experimental तौर पर यह स्थापित किया गया है कि यहां एक वेव संबंधित है जिसमें एक वेवलेंथ लेंबदा है जो कि H over P है तो यहां बहुत स्पष्ट होना चाहिए एक particle गतिमान है और उसके साथ एक वेव संबंधित है नमबर दो Particles कर्डिफ्रेक्शन या यहां वही है जैसे particles का Interference भी संख्या में particles के लिए सांख्य किये है मेरे कहने का मतलब यहां है कि मान लीजिए कि मैं एक double slit experiment कर रहा हूँ इस side से electron आ रहे है और अंत में मुझे एक interference pattern दिखाई देता है गलत धारना यहां है कि और यह प्रत्य एक electron से संबंधित wave है जो एक interference pattern बनाती है बस एक electron यहां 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 जा सकता है इसलिए हम वास्तव में interference pattern नहीं देखते हैं लेकिन यह बन रहा है तो क्या होता है जब धीरे धीरे यदि आप एक time में एक electron को आने देते हैं और सारा data collect करने के बाद एक समय में केवल एक electron को slits से गुजरने देते हैं आप इस तरह से उभरता हुआ एक pattern देखते हैं और इसका मतलब यहां है कि प्रत्य एक electron अपने आप में interfere कर रहा है अधिक सटीक रूप से प्रत्य एक electron से संबंधित एक wave दोनों slits से गुजरती है और जब यह डबल यंग्स डबल slit experiment में प्रकाश wave interference की तरह निकलती है ये waves भी interfere करती हैं और फिर तदनुसार particle कहीं चला जाता है particle divide नहीं हो सकता है इसलिए यहां कभी न सोचें की केवल जब बड़ी संख्या में particles आते हैं तो वे एक दूसरे के साथ interfere करते हैं और फिर interference pattern में रूप लेते हैं नहीं यहां प्रत्य एक पार्टिकल एकल पार्टिकल से संबंधित wave है जो स्वयन के साथ interfere करती है और crystal diffraction experiment में भी एक समान चीज बनाती है प्रत्य एक electron से संबंधित wave प्रत्य पार्टिकल अपने आप में interfere करती है और फिर जब आप बहुत अधिक data collect करते हैं तो आप pattern को particle को कही जाते हुए देखते हैं इसलिए मुझे आशा है कि मैंने इन गलत धरनाओं को दूर कर दिया है जो काफी प्रचलित हैं अब ऐसा करने के बाद मैं kapitza direct प्रभाव को भी कुछ time देना चाहता हूँ जिसमें हमने जो कहा वह यह है कि अगर मैं light की extending wave लेता हूँ और अब इस side से electron या कुछ particles particular angle थीटा पर आने दें आप देखते हैं कि बड़ी संख्या में electron समान momentum P के साथ एक ही angle पर diffract करते हैं यह कैसे होता है तो यहां क्या होता है waves पर हमारी चर्चा से याद किया जाता है कि standing wave इस तरह से travel करने वाली एक wave है और एक wave समान आयाम के साथ दूसरी और travel करती है तो जब electron अंदर आता है तो क्या होता है यहां नीचे आने वाली wave से एक photon को अवशोशित कर सकता है और इसलिए यहां निश्चित दिशा में एक किक प्राप्त करता है और फिर दूसरी तरफ जाने वाली wave उस photon को बाहर निकालने के लिए उत्तेजित हो सकती है तो इसे एक और किक मिलती है आये हम इसे और अधिक विवस्थित रूप से करते हैं इसलिए जब यह momentum पी आ रहा है और मान लीजिए कि electron इस और से new frequency के एक photon को अवशोशित करता है इसे photon की momentum की किक मिलती है जिसे h over lambda light के रूप में भी लिखा जा सकता है जोकि h new frequency है तो फिर चुंकि यह एक standing wave है तो इस और भी एक light आ रही है यह इस electron को विपरी दिशा में जाने वाले photon को बाहर निकालने के लिए उत्तेजित कर सकता है और यह photon में एक और किक जोडता है जो फिर से h new potassium है और इसलिए अंततह photon momentum किसे इस तरह से चलाती है तो यह theta angle पर अरहा था और P को समान रखते हुए इस कून theta पर बाहर निकल गया डेल्टा पी कितना है डेल्टा पी यहाँ बड़ा arrow है इसलिए डेल्टा पी photon के दिशा में है जो theta के वो पी electron sign के equal है जिसे आप इस आरेक से देख सकते हैं जो मैंने बनाया है और यहाँ h over lambda light times 2 के equal होना चाहिए क्योंकि दो photon शामिल हैं जो दो हैं मैं इसे दो times h cross over lambda over pi लिख सकता हूँ जो की दो h cross के light के समान है आप कई अलग अलग तरीकों से लिख सकते हैं लेकिन यहाँ आपको यहाँ भी बताता है कि h cross के light का momentum है और इसलिए electron का sign theta times p मैं इसे दो times h over lambda electron लिख सकता हूँ जो की दो times h over lambda light के समान है और बहाँ आपको तुरंत देता है कि lambda light times sign theta lambda electron के equal होता है जो breath condition के समान है जैसा कि पिछले व्याख्यान में दो planes के बीच इस अंतर के साथ लिया गया था एक plane D है जो lambda light को दो से divide करता है तो यह समझने का एक तरीका है कि यहाँ के पीकॉन या प्रभाव है जहां electron एक photon को अवशोशित करता है तो उस photon को विपरीद दिशाओं में emit करने के लिए उत्तेजित किया जाता है जिससे हमें दो बार किक मिलती है इसलिए ऐसा करने के बाद अब हम इस wave और particle के बारे में थोड़ा और समझना चाहते हैं अब wave एक ऐसी चीज है जो space में फैली हुई है इसलिए यदि आप एक plane wave लेते हैं तो यह पूरे space में फैल सकती है कुछ इसे जितना संभव हो सके खीच सकते हैं तो यह एक लहर है जो space में फैली हुई है दूसरी और यदि आप किसी particle को देखें तो वह कहीं न कहीं स्थानी अकृत है यह यहां हो सकता है यह यहां एक position पर हो सकता है तो यह एक point पर स्थानी अकृत है किसी particle के साथ कोई wave संबंधित हो तो particle का स्थानी अकरण हो जाता है लेकिन वेव चारों और फैल जाती है कहां particle है क्या यह यहां है यह वेव में कहां है तो प्रश्न उठता है कि वेव में particle कहां पाया जाता है यह एक सवाल है दूसरा प्रश्न यहां है कि आए हम इन वेव के वेग की गणना भी करें अगर मैं non-relativistic term में गढ़ना करता हूँ तो non-relativistic V-wave frequency times lambda होने जा रहा है frequency और कुछ नहीं बलकी energy, overage times lambda है जो h over p है h cancel हो जाता है और मुझे ये over p मिलता है जो की कुछ नहीं है बलकी p square over 2m over p है जो की p over 2m है जो की V particle over 2 है दूसरी और यदि मैं एक relativistic गढ़ना करता हूँ तो मुझे ए relativistic गढ़ना करने दे तो मेरे पास फिर से V wave energy के equal है जो की m c square over 1-v square over c square times 1 over h times momentum का square root होने जा रहा है जो की h over momentum है mv over 1-v square over c square का square root है तो फिर मैं इस term को cancel करता हूँ मैं m cancel करता हूँ मैं h cancel करता हूँ और मुझे c square over particle मिलता है दोनों ही मामलों में मैं देखता हूँ कि wave का वेग भी particle के समान नहीं है तो ऐसा क्या हो रहा है दो प्रश्न जो particle से संबंधित एक wave के इस विचार का कारण है नंबर एक वह जगह है जहां wave में particles थित है और प्रश्न संख्या दो यहा है कि particle का वेग वेव चित्र में कैसे प्रवेश करता है और इन दोनों का उत्तर किसी चीज द्वारा दिया जाता है जिसे वेवस का समुह कहते हैं यही मैं आगे चर्चा करने जा रहा हूँ इसलिए जब हम कहते हैं कि हर जगह वेव है और मुझे नहीं पता कि particle कहां स्थित है जो यहां कहीं होना चाहिए था इसे dot द्वारा कहां दिखाया जाता है तो इस dot के माध्यम से मेरा कहना है कि particle वास्तव में जब चल रहा है तो वह infinite train of wave द्वारा निरूपित नहीं किया जाता है बलकि इस wave को particle position के आसपास स्थानी अकृत किया जा सकता है तो particle कहीं है यहां एक बड़ा आयाम है तो इसकी एक profile है और particle इस profile के भीतर पाया जाना है तो मानले कि यदि यह डेल्टा एक्स है तो इस wave के प्रसार की सीमा इस profile के भीतर particle पायी जाती है मैंने यह statement देकर notice किया है कि मैं वास्तव में उससे कहीं अधिक कह रहा हूँ जो कुछ भी मैंने अभी कहा है मैं जो कह रहा हूँ बहा यहा है कि यदि मैं particle के साथ एक wave को संबंधित करता हूँ तो यहां किसी डेल्टा एक्स के भीतर स्थित हो सकता है यह ठीक से स्थित नहीं हो सकता है और यहां एक quantum mechanically रूप से सत्य कथन है मैं डेल्टा एक्स के शून्य होने के साथ particle की स्थिती का ठीक ठीक पता नहीं लगा सकता क्योंकि उस wave के भीतर कहीं भी एक wave संबंधित हो सकती है इसलिए उदाहरन के लिए कि जब मैं इस particle और इस से संबंधित एक wave को एक profile के साथ लेता हूँ जो मैंने पहले बनाई थी उदाहरन के लिए यह हो सकता है कि अब waveform के साथ मैं इस Greek प्रती को साई एक्स का परिचय दूँगा क्योंकि मैं इसे बाद में उपयोग करने जा रहा हूँ जो form होने जा रहा है उदाहरन के लिए यह कुछ सिग्मा कॉंस्टिंट स्क्वाइर पर कुछ के शून्य एक्स माइनस ओमेगा शून्य शून्य टी टाइमस एरेज टू माइनस एक्स स्क्वाइर तक का साइन हो सकता है इसलिए जैसे जैसे आप पार्टिकल की उस पोजिशन से दूर जाते हैं यह डिके होता जाता है इसलिए यदि पार्टिकल की पोजिशन एक्स नॉट पर है तो मैं इसे साइन के नॉट एक्स माइनस होमेगा नॉट एक्स हेरे इस टू माइनस X माइनस X not square over sigma square के रूप में लिख सकता हूँ जहां के not इस undulation के इस lambda से संबंधित है तो मैं इसे 2 pi over lambda 0 omega 0 के रूप में लिख सकता हूँ और यह particle over h cross की energy से संबंधित है जो कि 2 pi new के समान है और जो कि 2 pi over h के समान है तो यहां कुछ वेवलेंद संबंधित है लेकिन यहां profile भी है तो इस मामले में न केवल के not मौजूद नहीं है बलकि यहां एक और मामला भी है और वे कैसे मौजूद है फिर से मैं वापस जाओंगा तू अभी मैंने आपको इस बारे में बताया था कि आइगन फंक्शन के संदर्भ में एक जनरल वेव का निरूपन कैसे किया जाता है तो इसे मैं एक fourier transform या योग के रूप में लिख सकता हूँ अलग मामले में time कुछ constant है के के x आप किस तरह से कहना चाहते हैं इस पर निर्भर करते हुए मैं सिर्फ sign को बदल सकता हूँ और मुझे यह पसंद आएगा के और continuous मामले में इसे fourier transform के रूप में लिखा जाता है जो की कुछ है के erase to i omega t minus के x d के function के का integral है के minus infinity से infinity तक है और के equal के 0 के लिए एक अधिक्तम है क्योंकि आप देखते हैं कि यहां एक प्रमुख waveform है और वहां वहां से decay हो जाता है तो उदाहरन के लिए यहां इसकी form हो सकती है अगर मैं एक वर्सिस के plot के लिए जाता हूँ तो यहां form हो सकती है इसकी मान लीजिये कि यहां के not है यहां वहां सबसे बड़ा है और फिर decay हो जाता है तो यहां कुछ waves mix हो रही है यहां है डेल्टा के कुछ डेल्टा के भीतर के किस से संबंधित है जी ब्रोगली की hypothesis द्वारा के दो πाई ओवर लेंबडा के अलावा कुछ नहीं है जो कुछ और नहीं बलकि दो पाई ओवर एच टाइम्स पी है यहां देता है पी ओवर एच क्रॉस जिसका अर्थ है कि पी इक्वल है एच क्रॉस के तो मोमेंटम का पार्टिकल के से एच क्रॉस के के रूप में संबंधित है और जब मैं यह कहता हूँ उनका योग प्रसार डेल्टा के इसका मतलब है कि पार्टिकल का मोमेंटम निर्दिष्ट नहीं है बहुत सथीक इसका एक बड़ा हिस्सा के शून्य है लेकिन इसमें एक प्रसार भी है इसलिए विशेश रूप से पोजिशन बिलकुल निर्दिष्ट नहीं है यहां तक कि मोमेंटम में एक प्रसार है मोमेंटम सठीक होता यदि यह माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी तक भैलने वाली कॉंस्टेंट वेवलेंध की एक प्लेन वेव होती इसलिए स्थानी अकृत पार्टिकल डेल्टा एक्स के लिए इसकी पोजिशन का पता ठीक नहीं है इसकी मोमेंटम का ठीक पता नहीं है और वास्तव में आप दिखा सकते हैं अगर वहां यहां पार्टिकल है जो की इसके भीतर स्थित आयाम यहां यहां कहीं स्थित है प्रसार डेल्टा एक्स है और अनुरूक फोरियर ट्रांसफॉर्ग का प्रसार के शून्य के आसपास है यहां एके है और बेज डेल्टा के हैं और फिर डेल्टा के डेल्टा एक्स का ओरडर है और डेल्टा के और कुछ नहीं बलकि P over h cross डेल्टा एक्स है और डेल्टा पी डेल्टा एक्स h cross का ओरडर है यहाँ एक और परिनाम जोड़ता है वेव नेचर वाले पार्टिकल का अगर मैं उन दो को रिकनसाईल चाहता हूँ जो मैं मोमेंटम औ और संबंधित पोजिशन से नहीं कर सकता वही दिशा। उसी सतीकता के साथ जैसा कि मैं क्लासिकल रूप से करता हूँ और वे प्रोडक्ट वास्तव में H-Cross है। यह uncertainty principle का एक विवरण है जो वापस आएगा बाद के lectures में। अभी मैं यह बताना चाहता हूँ कि यदि आप वेव और पार्टिकल नेचर को एक साथ देखें। आप जितना चाहें उतनी सतीकता के लिए गती और पोजिशन मोमेंटम नहीं कर सकते। उनके पास एक पारस पर एक relationship है डेल्टा पी डेल्टा एक्स एच ग्रॉस के order का है। तो अब इस वेव पैकेट का निरूपण करने के लिए जो की पिछली स्लाइड में मैंने फोरियर ट्रांसफॉर्ग के रूप में लिखा था। और मैं यह लिखने जा रहा हूँ साई एक्स के इक्वल माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी एके इरीस टुआई ओमेगा टी माइनस के एक्स डीके आपको आश्चर्य हो सकता है कि केवल के पर ही integration क्यों कर रहा हूँ ऐसा इसलिए है क्योंकि ओमेगा एक फंक्शन के भी है अब मान ले कि शून्य के इक्वल प्रोफाइल को साई शून्य एक्स के रूप में दिया गया था जो की है integration माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी तक एके इरीस टुआई माइनस आई के एक्स जी एक्स और यह साई एक्स है कभी कभी बाद में क्या होता है और यह के एपीक क के आसपास के शून्य है तो मैं अब लिखने जा रहा हूँ साई एक्स कॉमा टी और पहले के लेक्चर्स को याद करें कि जब मैं टाइम डिपेंडेंस लिखना चाहता हूँ तो मैं केवल टाइम डिपेंडेंस ही रखूंगा जैसा कि एक वेव के लिए होता है तो यह एरे के साथ साई फंक्शन या वेव फंक्शन इस तरह दिखने वाला है याद करें जब मैंने स्ट्रिंग की थी और मैंने कहा था कि अगर मैं इसे ट्राइंगुलर स्ट्रिंग का आकार दें और इसे प्रदर्शित करें टाइम के साथ डिस्प्लेस्मेंट को सभी आइगन के यो के रूप में दिया गया था फ्रिक्वेंसी और आइगन फंक्शन ठीक उसी तरह मैं यह लिखने जा रहा हूँ और अब चुरूंकि के इक्वल के शून्य के आसपास के सबसे बड़ा है हम ओमेगा के को के शून्य के ओमेगा ब्लस डी ओमेगा डी के को के शून्य डेल्टा के पर विस्तारित करेंगे तो अब मैं लिखने जा रहा हूँ साई एक्स टी जोकी इक्वल है इंटिग्रेशन के इरिस्ट वाई ओमेगा शून्य जोकी टी पर ओमेगा के अनुरूप है जोकी के शून्य माइनस के शून्य एक्स टाइम्स के अनुरूप है यह इरिस्ट वाई गी ओमेगा ओवर गी के पर के शून्य डेल्टा के माइनस डेल्टा के एक्स डी के माइनस इंफिनिटी इंफिनिटी है चुकि करली ब्रैकेट्स में दिखाया गया भाग के पर निर्भर नहीं करता है मैं इसे बाहर निकाल सकता हूँ और इसे erase to i omega 0 t minus के 0 x integration minus infinity से infinity के रूप में लिख सकता हूँ एके लिखने के बजाए मैं इसे delta k के एक function के रूप में लिख सकता हूँ जहांके 0 के मामले से delta मामला अलग है erase to i d omega over dk पर के 0 minus x 80 यहां delta के रूप में और delta के over integration और यहां क्या है? याद करें के एके erase to minus i के x dk यह function था जो की इस wave की profile दे रहा था तो यह वही है जो मैंने आपको पहले दिखाया था वो यहां size 0 x था इसलिए मैं वही profile प्राप्त करने जा रहा हूँ और यह size 0 होने जा रहा है इसके अलावा अब मैं करने जा रहा हूँ d omega over dk पर k 0 t minus x तो क्या होता है? यह profile जो time t में थी यह distance d omega बटा dk द्वारा के 0 times t पर shift हो गया है और इसलिए अब इसे के 0 t minus x पर dk over d omega के साई 0 के रूप में दिया जाता है यदि यह इतना d omega बटा dk के 0 t द्वारा shift हो गया है इसका मतलब है कि यह के 0 पर वेग वी equal omega बटा dk साथ आगे गती कर गया है तो यहां यह particle था जो इस profile of wave द्वारा दिया जा रहा है और time t में यह fellow distance d omega बटा d के द्वारा गती करता है के 0 t पर calculate किया गया और यहां उसी आकार में गती करता है जिस आकार में particle यहां पहुँच गया है और इसलिए इसका मतलब है कि जिस वेग से वह गती कर गया है वह के 0 पर d omega वटा के है और इसे group velocity के रूप में जाना जाता है वी जी group velocity है क्योंकि वेव का समोह जो गती कर गया है और यहां समोह velocity समान होनी चाहिए particle के वेड के रूप में और चलो इसे जाचे तो ए P square over 2m के रूप में दिया है जिसे अब तक आप H cross square over के square over 2m से परिचित हो चुके हैं तो omega जो E over H cross समान है 2π के E over H H cross है K square over 2m है और इसलिए D omega over D के K 0 होने वाला है H cross के over M K 0 पर जो है H cross के 0 over M जो P 0 के समान है over M जो particle velocity के समान है इसलिए हम कहते हैं कि Particle velocity एक particle विग समो velocity के समान है इसलिए यह निशकर्ष निकालने के लिए कि जब मैं एक wave को एक particle के साथ जोड़ता हूं तो पार्टिकल का वर्णन किया जाता है जिसे मैं एक wave packet कहता हूं यह एक wave packet है और पार्टिकल का वेग समो velocity के समान है अगले व्याख्यान में हम इस wave के लिए wave equation विकसित करेंगे और श्रोडिंगर equation का उपयोग करके समस्याओं को हल करना शुरू करें करेंगर करेंगर तो प्रीप्याख्याद अर्णन तो अर्णन झाल झाल